Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में Monday Night Raw in December 4 पे अपना रिव्यू पेश करूंगी, जिसमें finally Becky Lynch and Nia Jax की राइवलरी बिगिन हो गई है। एंड Seth Rollins का है मेन इवेंट में जे उसो के against match and Dominik Mysterio and JD McDonagh का है क्रीड ब्रदर्स के against tag team match and Finn Balor not appeared tonight on Raw. तो और क्या कुछ हुआ मंडे नाइट रॉ में जानने के लिए पूरी वीडियो वॉच करें। तो चले देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। मंडे नाइट रॉ शो का स्टार्ट ड्रू मैकेंटायर करता है। Drew McIntyre says welcome to Monday Night Raw. Drew McIntyre says कि आजकल WWE लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी नहीं रहा, बल्कि ऐसा बन गया है कि आपको फायर कर दिया जाए एंड आप कहीं और चले जाओ एंड then आप वापस आओ एंड आप टॉपर बन जाओ, जिसपे क्राउड सीएम पंक के नेम की चैट्स लगाता है। ड्रू मैकेंटायर सेज कि मैं किसी को मेंशन नहीं कर रहा, बट यहाँ काफ़ी कावर्ड लोग भी हैं जो कि बिल्कुल बेकार भी हैं। लास्ट वीक Seth Rollins ने मेरे साथ बिल्कुल रॉन्ग किया एंड उसने जे उसो को चैंपियनशिप का मैच दिया। एंड जे तुम्हें लगा कि रैंडी ऑर्टन तुम पे अटैक कर सकता है, सो तुम लास्ट वीक रैंडी ऑर्टन के पास गए और तुमने उससे माफ़ी मांग ली। एंड सैमी ज़ेन, बट इससे पहले कि ड्रू मैकेंटायर सैमी ज़ेन के बारे में कोई बात करता, सैमी ज़ेन की एंट्री हो जाती है। सैमी ज़ेन रिंग में आकर ड्रू मैकेंटायर से कहता है कि ड्रू तुम्हें जो भी मेरे बारे में कहना है मेरे फेस पे कहो। जिस पे ड्रू सेज के सैमी तुम बिल्कुल मेरे जैसे हो, तुम भी अपने होम टाउन में हारे हो और मैं भी अपने होम टाउन में हारा हूँ। हम दोनों में सिमिलैरिटी ये है कि हम दोनों को ब्लड लाइन ने स्क्रू किया है। जिसपे सैमी ज़ेन सेज कि हम दोनों एक जैसे नहीं हैं, मैं हारा हूँ बट उसके बाद मैंने खुद को बिल्ड किया एंड रेसलमेनिया में मेन इवेंट किया एंड अपनी फैमिली के सामने प्राउड हूँ, बट मे बी ड्रू तुम अपनी फैमिली के सामने प्राउड नहीं हो। एंड ये सुनकर ड्रू मैकेंटायर को गुस्सा आ जाता है एंड ड्रू मैकेंटायर सेज के टुनाइट इस अरेना से हम दोनों में से सिर्फ एक ही पर्सन अपनी टांगों पे वापस घर जाएगा। एंड then दोनों का मैच बिगिन हो जाता है। Match was good but match में सैमी ज़ेन की लेग वाकई में इंजर्ड हो जाती है। एंड इस बात का फ़ायदा उठाते हुए ड्रू मैकेंटायर सैमी ज़ेन की लेग पे अटैक करता है and end of the match Drew McIntyre Sami Zayn पे क्लेमोर किक अटेम्प्ट करके ये मैच विन कर लेता है। And after the match back stage Sami Zayn पे जाके ड्रू मैकेंटायर अटैक करता है एंड then जे उसो आकर सैमी ज़ेन को देखता है। एंड then इसके बाद big time backs Becky Lynch का एंट्री होता है, जिसमें नाया जैक्स इंटरप्ट करती है एंड आकर Becky Lynch से कहती है कि हे बेकी, लास्ट वीक तुमने अपनी कुछ फाइट्स को कंसीडर किया था। मैं तुमसे पूछना चाहती हूँ कि क्या मैं तुम्हारी लिस्ट में हूँ? जिस पे Becky Lynch रिप्लाई करती है कि यस नाया, तुम मेरी लिस्ट में नंबर वन पे हो। मैं तुम्हें भूल चुकी थी, बट तुमने मेरे इंटरव्यू में इंटरप्ट किया एंड now मुझे रियलाइज़ हो गया है कि मुझे तुम्हें फेस करना ही होगा। जिस पे नाया जैक्स कहती है कि अभी मेरा शेना बेजलर के साथ मैच है, इसके बाद मेरा फोकस ओनली तुम पे होगा। इसके बाद नाया जैक्स वर्सेस शेना बेजलर का मैच बिगिन होता है, जिसमें end of the match Nia Jax ये मैच विन कर लेती है। And after the match Becky Lynch arrive होती है एंड Becky Lynch आकर नाया जैक्स को कॉल आउट करती है, but Nia Jax ring leave कर देती है and Becky Lynch Nia Jax को देखती रह जाती है। इसके बाद बैक स्टेज जजमेंट डे का सेगमेंट दिखाया जाता है, जिसमें Damian Priest, Dominik Mysterio and JD अपने लॉकर रूम में आते हैं तो वहाँ आर ट्रूथ नाइन्टीज के ज़माने का टीवी चला रहा होता है and Damian Priest, Dominik Mysterio and JD McDonagh को देखकर बताता है कि मेरे बचपन में यही टीवी होता था, जिस पे ये तीनों गुस्सा करते हैं एंड जेडी मैकडोना आर ट्रूथ को गेट आउट होने का कहता है। एंड इसके बाद Dominik Mysterio बताता है कि टू नाइट मामी रिया रिप्ले हेयर नहीं है, जिस पे डेमियन प्रीस्ट कहता है कि ओके रिया रिप्ले हेयर नहीं है तो टू नाइट मैं तुम सबका लीडर हूँ एंड मैं तुम दोनों को आर्डर देता हूँ कि तुम दोनों क्रीड ब्रदर्स के अगेंस्ट मैच करोगे एंड उन्हें लेसन दोगे, जिस पर Dominik Mysterio and JD McDonagh agree करते हैं। इसके बाद कोडी रोड्स एंट्री करता है एंड कोडी रोड्स सेज के बचपन में मैंने ग्रेट मूटा को मिस्ट का यूज़ करते हुए देखा था एंड मैं बचपन में इससे बहुत डरता था एंड now मैंने रियलाइज़ किया है कि मेरा डर बिल्कुल ठीक था। सो शिंस्के नाकामुरा, तुम आओ और मुझे बताओ कि तुमने मुझ पर अटैक क्यों किया। And then Shinsuke Nakamura screen पे नजर आता है एंड शिंस्के नाकामुरा सेज के कोडी, लास्ट वीक मैंने तुम्हारी आईज बर्न की थी एंड टुनाइट मैं तुम्हारी आईज ओपन करूँगा। लुक, हम दोनों में काफ़ी सिमिलैरिटी है, मैंने भी रॉयल रंबल विन किया एंड तुमने भी रॉयल रंबल विन किया एंड हम दोनों ने रेसलमेनिया में मैच किया, बट मैं एजे स्टाइल्स के अगेंस्ट हारा एंड तुम रोमन रेंस के अगेंस्ट हारे एंड now मैं तुम्हारी स्टोरी फिनिश करूंगा। जिसमें कोडी रोड्स सेज के शिंसुके नाकामुरा, thank you कि तुमने मुझे एक्सप्लेन किया कि तुमने मुझ पर अटैक क्यों किया है। लुक, हम दोनों में कोई सिमिलैरिटी नहीं है, because जब तुम हारे थे तो तुमने अपनी असलियत दिखा दी थी। एंड now मैं तुम्हें प्रूव करके दिखाऊंगा कि मैं कौन हूँ। And then Dominik Mysterio and JD McDonagh entry करते हैं। And then Dominik Mysterio and JD McDonagh का क्रीड ब्रदर्स के against tag team match begin होता है, जिसमें Dominik Mysterio गुड परफॉर्मेंस देता है एंड क्रीड ब्रदर्स पे 619 भी अटेम्प्ट करता है। बट इस मैच में रिंग साइड पे आर ट्रूथ भी आ जाते हैं एंड आर ट्रूथ को देखकर Dominik Mysterio and JD McDonagh distract हो जाते हैं। And end of the match Creed Brothers JD McDonagh पे पिन करके ये मैच विन कर लेते हैं। इसके बाद back stage Adam Pearce and world heavyweight champion Seth Rollins का सेगमेंट दिखाया जाता है, जिसमें Seth Rollins सेज के मुझे सीएम पंक बिल्कुल भी पसंद नहीं है एंड एडम पियर्स कहते हैं कि बट मुझे तो सीएम पंक पसंद है एंड now मैं नेक्स्ट वीक सीएम पंक को मंडे नाइट रॉ में इनवाइट करने वाला हूं एंड उसके सामने मंडे नाइट रॉ का कॉन्ट्रैक्ट रखने वाला हूं। एंड ये सुनकर Seth Rollins कहता है कि ओके, तुम्हें जो करना है तुम करो, बट सीएम पंक तुम्हें जल्द ही अपने कलर दिखा देगा। एंड then जे उसो आकर Seth Rollins से कहता है कि हे, टुनाइट मैं वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियन बनने वाला हूँ, जिस पर Seth Rollins सेज के ऐसा नहीं होने वाला। इसके बाद back stage Damian Priest, Dominik Mysterio and JD McDonagh से पूछता है कि तुम दोनों क्रीड ब्रदर्स से क्यों हार गए, तुम दोनों क्रीड ब्रदर्स से क्यों हार गए, जिस पर Dominik Mysterio एक्सप्लेन करता है कि आर ट्रूथ वहाँ आ गया था एंड उसकी वजह से हम डिस्ट्रैक्ट हो गए एंड ये मैच हार गए। एंड जेडी मैकडोना डेमियन प्रीस्ट से कहता है कि तुम्हें एंड Finn Balor को क्रीड ब्रदर्स से होशियार रहने की ज़रूरत है। इसके बाद main event of the evening Seth Rollins versus Jey Uso का for the world heavyweight championship के लिए मैच बिगिन होता है। Match was absolutely good. Match में Seth Rollins गुड परफॉर्मेंस देता है and Jey Uso two time Seth Rollins पे स्प्लैश अटेम्प्ट करता है, बट दोनों टाइम Seth Rollins किक आउट कर देता है। And then Seth Rollins pedigree attempt करता है तो जे उसो पेडिग्री फेल कर देता है। And end of the match Seth Rollins भागकर आते हुए जे उसो को पेडिग्री अटेम्प्ट करता है एंड then attempt करता है curb stomp 1 2 and 3। Seth Rollins retain his title. After the match Seth Rollins and Jey Uso handshake करते हैं एंड इस तरह से ये एक फ्रेंडशिप मैच ही रहता है।
एंड जैसे ही जे उसो रिंग से जाने लगता है तो ड्रू मैकेंटायर आकर रिंग साइड पे जे उसो को क्लेमोर किक से अटैक करता है। एंड Seth Rollins जे उसो को सेव करने के लिए ड्रू मैकेंटायर पे सुसाइड डाइव अटेम्प्ट करने आता है, बट ड्रू मैकेंटायर उसे भी कैच कर लेता है and belly to belly suplex देता है। एंड then जे उसो को टेबल पे स्प्लैश अटेम्प्ट करके स्मैश कर देता है। एंड यहीं पे शो ऑफ एयर होता है। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन प्रेस कर दे एंड comment सेक्शन में कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। तो तब तक stay happy, stay healthy and keep watching my videos. Good bye.